नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ और आप लोगों को स्वागत है grand league guru पे। तो दोस्तों बिग मैच, बिग मैच क्यों? क्योंकि इंडिया का मैच है और इंडिया का मैच हमेशा हमारे लिए जो है बिग मैच ही होता है। तो बात यह है, कल मैच है इंडिया वर्सेस बांग्लादेश एंड तो उसके लिए जो है थोड़ा बहुत स्टैट दिखाते हैं। स्टैट दिखाने के बाद जो है कॉम्बिनेशन के बारे में बात करेंगे। देखो कॉम्बिनेशन कौन सा आप कहाँ पे यूज़ <laughs> करोगे वो कम्प्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है, बट मैं नॉर्मली जो है grand league के लिए जो है कॉम्बिनेशन देता हूँ, तो आ, या मिनी grand league जो है उसके लिए मैं कॉम्बिनेशन देता हूँ। एंड मेरे चैनल पे जो है प्रीतम जो है आपको स्मॉल लीग का कॉम्बिनेशन देता है। इवन प्रीतम का जो स्मॉल लीग कॉम्बिनेशन होता है वो उससे भी आप लोग जीएल मिनी जीएल ट्राई कर सकते हो सीपीवीसी रोटेट करके, क्योंकि हम दोनों का जो है डिस्कस वगैरह करते हैं, उसके बाद ही कॉम्बिनेशन अपने हिसाब से बनाते हैं। तो ये है नेक्स्ट। तो चलो थोड़ा सा स्टैट दिखाते हैं, लेकिन पहले एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, आपको क्या लगता है क्या बांग्लादेश इंडिया को हरा पाएगा? मेरे हिसाब से नहीं, बिल्कुल भी नहीं। बांग्लादेश को मतलब बांग्लादेश बहुत ज़्यादा उछलती है, प्रॉब्लम वही है, बहुत ज़्यादा नागिन डांस जो है वो करना चाहती है, बट कर नहीं पाते हैं बेचारे, क्योंकि सिर्फ जो है इमोशन से क्रिकेट खेला नहीं जा सकता, आपके पास वो काबिलियत होना चाहिए। और बांग्लादेश का टीम अगर देखा जाए तो वन मैन आर्मी है। तो चलो लेट्स स्टार्ट। पहले ये प्रोबेबल प्लेइंग 11 कुछ इस टाइप का होना चाहिए। एंड uh, यहाँ पे अहमद ही खेलेंगे, फिर भी नसूम लिख के रखा है। देन आपको जो है ये प्लेइंग 11 है, रोहित गिल दोनों ओपन करेंगे। बाई चांस गिल अगर नहीं खेलेंगे तो डेफिनेटली वहाँ पे ईशान किशन आ जाएगा। तो यहाँ पे जो है ग्राउंड इन्फो एक बार देख लीजिए, इस वर्ल्ड कप का फर्स्ट मैच होने जा रहा है। यहाँ पे अगर आप देखा जाए तो अच्छा खासा रन यहाँ पे बनता है एंड हाई स्कोरिंग होने के चांसेस है, मतलब जब इंडिया बैटिंग करेगी तब जाके हाई स्कोरिंग हो सकता है, बट बांग्लादेश अगर बैटिंग करेगी बहुत ज़्यादा हाई स्कोरिंग नहीं भी हो सकता है। बांग्लादेश के लिए 300 मतलब बहुत है, ठीक है, बट जो कि बड़े बड़ी टीम है वो लोग जब वो लोग आजकल 400 के सोचते हैं, बट बांग्लादेश का जो थॉट प्रोसेस है वो अभी भी 300 हो गया मतलब बहुत हो गया, और वो लोग 300 के ऊपर चेज करके बहुत कम ही जीतते हैं। तो चलो <clears throat> नेक्स्ट यही, तो यहाँ पे जो एवरेज स्कोर देखोगे 307, तो इंडिया अगर बैटिंग करती है और बहुत ज़्यादा अगर गड़बड़ी ना हो जाए तो वहाँ पे 300 प्लस ही आपको रन देखने को मिलेगा। बांग्लादेश अगर पहले बैटिंग करेगी टू टू सेवेंटी उतना मान के चलो। देन आके यहाँ पे चलते हैं, ये जो first inning second inning record है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस वर्ल्ड कप में, हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा है। तो यहाँ पे रोहित वा जो है ये काफ़ी अच्छा खासा रन मारे हैं, बट ग्राउंड स्टार उतना भी खास नहीं है, बट अच्छे खासा फॉर्म में है। गिल एक ही मैच जो है बांग्लादेश के अगेंस्ट खेला है और वो वहाँ पे 121, और ये उस मैच में जहाँ पे ईशान किशन 200 मारने के बाद ड्रॉप हुए थे और गिल आके भी सेंचुरी कर दिया था, आप लोगों को याद होगा। विराट आठ इनिंग में 365 बहुत ही बढ़िया, एंड सात इनिंग में 442। अगेन यहाँ पे जो है वेन्यू में भी इनका काफ़ी बढ़िया रिकॉर्ड है, स्पेशली सेकेंड इनिंग में बहुत बढ़िया रिकॉर्ड है। देन आपके पास है अय्यर, वेणुगोपाल अय्यर। <laughs> इनका अभी तक खास रिकॉर्ड नहीं है, बट BANGLADESH के अगेंस्ट सबका जो है रिकॉर्ड बनता है। अगेन अय्यर के भी शायद रिकॉर्ड बन पाएगा अगर इनको बैटिंग का मौका मिले तो। देन आपके पास है राहुल। अब इनका जो है BANGLADESH के अगेंस्ट रन इन्होंने मारे हैं बैटिंग फर्स्ट, वही बैटिंग फर्स्ट इस ग्राउंड पे भी रन है। एंड बैटिंग फर्स्ट राहुल जो है आपको ऑटोमेटिक पिक है, राहुल आपको लेना ही पड़ेगा। Then Pandya, kung fu Pandya BANGLADESH के अगेंस्ट बैटिंग तो नहीं की, बट बॉलिंग करके इन्होंने जो है विकेट निकाला है। इवन ग्राउंड में भी बैटिंग फर्स्ट इन्होंने रन्स मारे हैं एंड बॉलिंग फर्स्ट इन्होंने विकेट निकाला है। अश्विन खेलने के चांसेस कम है, अगर खेलेंगे आपका अगर लेने का मन हुआ तो ले लीजिएगा, बट किसको ड्रॉप करके लोगे। जडेजा अगेन BANGLADESH के अगेंस्ट जडेजा वाला, सर जडेजा वाला परफॉर्मेंस अभी तक नहीं है। एंड इस ग्राउंड पे हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि स्पिन का बहुत ज़्यादा रोल नहीं होगा। अगर बाई चांस ले कल पिच देख के लगता है कि हाँ स्पिन का रोल हो सकता है, उस कंडीशन में जडेजा, सर जडेजा जो है ऑटोमेटिक पिक हो जाएंगे, वरना किसी बैट्समैन को लेना प्रेफर करूंगा। देन आपके पास है कुलदीप। अगेन कहीं पे भी ये इनको खिला दो, इनको विकेट मिल ही जाता है, मिलना ही चाहिए। और जैसा मैंने कहा है इस टूर्नामेंट में इंडिया चाइनामैन का बहुत बड़ा रोल होना चाहिए और कुलदीप जो है टॉप चाइनामैन बॉलर है। देन आपके पास है बुमराह, बुम बुम बुमराह, जो कि जिस फॉर्म में है किसी भी बैटिंग लाइनअप को तोड़ सकते हैं, और BANGLADESH का बैटिंग लाइनअप तो वैसे ही आप लोगों को पता है। सिराज अगेन BANGLADESH के अगेंस्ट इनको विकेट मिलने के चांसेस है, लास्ट मैच में इनको विकेट मिला है। देन बाकी जो है ईशान किशन एक दो मैच खेला है, बैटिंग फर्स्ट करते हुए 200 किया था इन्होंने, आप लोगों को याद होगा, बहुत मारा था यार वो सीरीज़ हम लोग हार गए थे, बट ये लास्ट मैच में तो मतलब धागा ही खोल दिया था भाई ने। देन आपके पास शार्दुल, BANGLADESH के अगेंस्ट विकेट मिला है, इवन इस ग्राउंड पे भी बॉलिंग सेकंड में विकेट मिला है। आप आप इनको एज आ रिस्की पिक अपने जीएल टीम में ले ही सकते हो। शमी जब भी खेलेंगे ऑटोमेटिक मेरे कॉम्बिनेशन में आएंगे एंड सीपीवीसी ट्राई करूंगा डायरेक्ट, क्योंकि शमी का अगर हिस्ट्री देखा जाए तो वैसा ही है। मोहम्मद शमी जब भी मतलब बहुत दिन के बाद वापस आते हैं, मतलब उनको प्लेइंग इलेवन में जगह मिलती है तो तीन चार विकेट ले जाते हैं फर्स्ट मैच में, इवन सेकंड मैच में भी वो फॉर्म बरकरार रहता है। देन यहाँ पे जो है BANGLADESH का अगर देख, BANGLADESH का जो है रिकॉर्ड देख लेते हैं। लिटन दास फॉर्म उतना खास नहीं है, रन मिला है एक ही मैच में, बट भाई को जो है इंडिया के अगेंस्ट जो है खेलना पसंद है, कुछ ना कुछ रन किए हैं और इंडिया के अगेंस्ट ये रन बना सकते हैं। एंड uh, काफ़ी अभी जो है इनका सिलेक्शन कम है क्योंकि बहुत ही घटिया तरीके से बैटिंग कर रहे हैं, इसीलिए लिटन दास को अगर नहीं लेना चाहते हो तो ऑटोमेटिक पिक आपके पास है रहीम, तो आप चाहो तो रहीम को ले सकते हो। लिटन दास को जीएल में ट्राई डेफिनेटली एक आधे टीम में तो करना चाहिए, not as a CPVC but as a differential pick. Then आपके पास है शांतो, अभी तक हमारे अगेंस्ट जो है रन्स नहीं मारे हैं। Shakib Al Hasan one man army हमेशा कंट्रीब्यूट करते हैं और जब भी BANGLADESH जीतती है इंडिया के अगेंस्ट तब शकीब अल हसन का जो है मैन ऑफ द मैच बनने का चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाता है। बट मीरपुर और मुंबई दोनों अलग अलग जगह है। <laughs> देन आपके पास जो है लिटरली एक्चुअली ये मुंबई नहीं महाराष्ट्र, मतलब पुणे में मैच है। तो देन आपके पास जो है Mahmudullah, again as a differential pick, जो कि मैंने लास्ट BANGLADESH मैच जब कवर किया था खुद, उस वक्त मैंने आप लोगों को लेने के लिए कहा था और उस मैच में ये ड्रीम टीम में आए थे। Again as a differential pick आप ट्राई कर सकते हो, क्राइसिस मैन है, नीचे आके कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट करते हैं। एम हसान मिराज अगेन इंडिया के अगेंस्ट सेंचुरी है एंड विकेट भी निकाले हैं। इन सब बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं है, बट आप ये मान के चलो कि थोड़ा बहुत रन, एक आधा विकेट, ड्रीम टीम ये हो सकता है। देन नसूम अहमद अभी तक अच्छा है। टी अहमद बॉलिंग फर्स्ट करते हुए पाँच मैच में बारह विकेट, काफ़ी अच्छा खासा रिकॉर्ड है। फॉर्म काफ़ी बढ़िया नहीं है बट फिर भी आप ट्राई कर सकते हो क्योंकि इस ग्राउंड पे जो है आपको आई मीन विकेट वो निकाल सकते हैं। देन आपके पास एम रहमान, अगेन इंडिया के अगेंस्ट इनका जो चौदह विकेट है या ग्यारह विकेट है, ज़्यादातर विकेट इन्होंने फर्स्ट सीरीज़ जो खेली थी इन्होंने इंडिया के अगेंस्ट, वहाँ पे इन्होंने निकाला था। उसके बाद बहुत ज़्यादा इनका इंडिया के अगेंस्ट बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं है, बट फर्स्ट जो टूर्नामेंट इन्होंने खेला था, सीरीज़ इन्होंने खेला था, वहाँ पे बैक टू बैक शायद पाँच विकेट लिया था इन्होंने। देन आपके पास बाकी जो बेंच स्ट्रेंथ है वहाँ पे बहुत खास नहीं है। तंजीम हसन साकिब, इन्होंने आ, मतलब जब ये एशिया कप में हम लोग हारे थे तो इस भाई साहब ने बहुत बढ़िया बॉलिंग किया था, बट इस मैच में अगर खेलते हैं तो पिटने के चांसेस है, ठीक है, क्योंकि इंडिया के बैट्समैन जो है अगर किसी बॉलर के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं नेक्स्ट मैच बहुत ही ज़्यादा पिटाई करते हैं यार। <laughs> देन आपके पास यहाँ पे जो है आ, आप अगर यहाँ पे देखोगे ये मैचअप है, इम्पॉर्टेंट है, देख लो। जैसे एम रहमान अगेन रोहित को तीन बार लेफ्ट आर्म फास्ट, विराट को एक बार, उसके बाद जड्डू को तीन बार, यहाँ पे टी अहमद रोहित को एक बार, विराट को एक बार, किशन को एक बार, शाकिब रोहित को दो बार, यहाँ पे विराट को पाँच बार, एम हसान गिल को एक बार, एक बार राहुल, एक बार किशन, एक बार अय्यर, यहाँ पे बाकी किसी का नहीं है। चलो अब जाके हमारा देख लेते हैं। BANGLADESH के बैट्समैन किसी की भी बॉलर के सामने आउट हो सकते हैं, तो मैचअप इंपॉर्टेंट नहीं है। देन यहाँ पे जो है बट BANGLADESH बहुत कोशिश करेगी ये मैच जीतने के लिए। BANGLADESH को लगता है कि BANGLADESH इंडिया को हरा देगी, और BANGLADESH के लोग जो है, आप लोग बंगाली नहीं हो, अच्छा ही है, बंगाली जितने हो मतलब उनको समझ में <laughs> आता है, हम लोग भी लड़ते हैं, गाली वो लोग भी देते हैं, हम लोग भी देते हैं उनके पेज में जाके, बट वो तो ठीक है चलो। <clears throat> तो यहाँ पे जो है सिराज का देख सकते हो, सिराज विकेट लेने का क्षमता रखते हैं। तो अगेन शमी ठीक ठाक है, बुमराह ठीक ठाक, किसका, अल हसन को जड्डू ने तीन बार आउट किया है और यहाँ पे खास किसी का नहीं है, चल छोड़ देते हैं। देन यहाँ पे ये वाला जो है हम ही लोग दिखाते हैं कि किसके अगेंस्ट स्ट्रगल है। यहाँ पे रोहित का सबसे ख़राब नंबर्स अगर देखोगे तो वही लेफ्ट आर्म मीडियम के अगेंस्ट है। अरे लेफ्ट आर्म फास्ट के अगेंस्ट अच्छा रिकॉर्ड बन गया है। और इंडिया का जो प्लेयर है उनका लेफ्ट आर्म मीडियम या लेफ्ट आर्म पेसर के सामने ख़राब ही होता है। देन यहाँ पे गिल भाई साहब का जो है लेफ्ट आर्म फास्ट के अगेंस्ट तीस का है, राइट आर्म फास्ट के अगेंस्ट बत्तीस का है। देन वीके वही left arm medium 41.5, Iyer right arm fast के अगेंस्ट 28.8, बाकी ठीक ही है। देन आपके पास जो है के एल राहुल ठीक ठाक है, लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर के अगेंस्ट 36.5। किशन का ये ये तो अभी खेल रहा है, बच्चा है, ठीक है चलो। पांड्या, कुंगफू पांड्या का जो है लेफ्ट आर्म मीडियम के अगेंस्ट 80, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के अगेंस्ट 29। एंड यहाँ पे जो है sky Surya Kumar Yadav left arm fast के अगेंस्ट इनका जो है खराब नंबर्स है। एंड यहाँ पे अगर BANGLADESH का देखा जाए, Liton Das left arm medium के अगेंस्ट 14.2, तो जब भी लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर के अगेंस्ट खेलेंगे या मीडियम के अगेंस्ट खेलेंगे ध्यान रखना। शांतो बढ़िया फॉर्म में है इस साल, अगेन इनका भी लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर के अगेंस्ट खराब नंबर्स है। अल हसान, अल हसान 32 लेग ब्रेक के अगेंस्ट है। एंड चाइनामैन के अगेंस्ट कितना है, 30 का है। अच्छा एम रहीम, रहीम का जो है ठीक ठाक ही है, तो विकेट कीपर बैट्समैन ठीक ठाक ही है। हृदय तेरह है लेफ्ट आर्म मीडियम, तेरह है राइट आर्म फास्ट, खराब नंबर है। महमूदुल्लाह, महमूदुल्लाह चाइनामैन के अगेंस्ट है 17.7, तो जो मैं लेने का लेने के लिए कंसिडर कर रहा था शायद नहीं करूँगा। तो चलिए आप जाके कॉम्बिनेशन दिखाते हैं, ये कॉम्बिनेशन क्या क्या चेंजेस कर सकते हो, दो तीन कॉम्बिनेशन दिखाएंगे, वहाँ पे अदला बदली करके अपने हिसाब से बना लेना। यहाँ पे देखो विकेट कीपिंग सेक्शन से एल दास को लेकर रखा है। अब दास को अगर नहीं लेना है तो सीधा सीधा रहीम, अगर अगर BANGLADESH पहले बैटिंग कर रही है उस कंडीशन में, ठीक है। यहाँ पे जो है जडेजा या कुलदीप में से एक को ड्रॉप करके शार्दुल को ले सकते हो, बाकी सिराज रहेगा, बुमराह रहेगा, हार्दिक रहेगा। देन आपके पास जो इंडियन टॉप ऑर्डर है, मैं उन्हीं के साथ मैं भी जाना चाहता हूँ। सब लोगों की तरह, अगर BANGLADESH पहले बैटिंग कर रही है उस कंडीशन में। एंड यहाँ पे जो कैप्टन वाइस कैप्टन से बुमराह को कैप्टन कर सकते हो, रोहित को वाइस कैप्टन या रोहित को गिल को कैप्टन, रोहित को वाइस कैप्टन, या ऐसा भी कर सकते हो, क्योंकि BANGLADESH कुछ ना कुछ रन तो डेफिनेटली बनाएगी। एंड अगर आपको लग रहा है कि मियाँ भाई हमारा जो है ये अगर एशिया कप की तरह मतलब तोड़ देंगे तो इनको भी बना सकते हो। देन आपके पास यहाँ पे जो है सेकंड ये कॉम्बिनेशन है, यहाँ पे मैं सोच रहा था महमूदुल्लाह का लूँ, बट जो आ, इनका जो मैचअप है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, महमूदुल्लाह को यहाँ पे नहीं लेंगे। यहाँ पे मोस्ट प्रॉब्ली सकीब आ जाएंगे महमूदुल्लाह की जगह। तौहीद हृदय को ट्राई कर सकते हो, ये बहुत बढ़िया डिफरेंशियल पिक होने चाहिए। एक मैच जो खेला है वहाँ पे रन्स किए हैं। एंड uh, डिफरेंशियल बन सकते हैं। लिटन दास की जगह पे अगेन मैं कहना चाहूँगा बैटिंग फर्स्ट रहीम को ट्राई कर सकते हो, बट इनका रिकॉर्ड कुछ ठीक ठाक है इसीलिए लेके रखा है फिलहाल, बट जो फॉर्म में है इनको ड्रॉप किया जा सकता है। तो क्या कर सकते हो, एल दास और महमूदुल्लाह की जगह पे आप सीधा सीधा सकीब को ले सकते हो, और यहाँ पे महमूदुल्लाह को अगर नहीं लेना है, आई मीन एक तो महमूदुल्लाह की जगह पे सकीब को ले सकते हो, एल दास की जगह के रहीम को ले सकते हो, या अगर आप बहुत बड़ा मतलब रिस्क लेने के लिए तैयार हो तो शांतो को भी ट्राई कर सकते हो, वो हो सकता है, बट शांतो को मैं ट्राई नहीं कर रहा हूँ, आप चाहो तो कर सकते हो, ठीक है। देन एक और कॉम्बिनेशन, ये थोड़ा सा मतलब हटके कॉम्बिनेशन है, जहाँ पर BANGLADESH पहले बॉलिंग कर रही है एंड BANGLADESH का जो है बॉलर्स आके हमारा टॉप ऑर्डर उड़ा लेके जा रहा है। उस कंडीशन में आप क्या कर सकते हो, कुछ ऐसा कर सकते हो जहाँ पे आप टी हसान, एम रहमान, इन दोनों में से एटलीस्ट एक को लो, एस इस्लाम डेथ में डालते हैं और विकेट भी मिल जाता है, वहाँ पे इनको ले सकते हो। शकीब अल हसन ऑटोमेटिक पिक है, यहाँ पे आप चाहो तो इनको मेहदी हसन मिराज को ले सकते हो, वो एक हो सकता है। इस कंडीशन में के एल राहुल जो है वो ऑटोमेटिक पिक हो जाएंगे, श्रेयस अय्यर भी ऑटोमेटिक पिक हो जाएंगे, हार्दिक ऑटोमेटिक पिक हो जाएंगे, शार्दुल ठाकुर ऑटोमेटिक पिक हो जाएंगे। यहाँ पे किसी बांग्लादेशी प्लेयर को अगर ड्रॉप कर पाओ तो सर जडेजा को भी ट्राई कर सकते हो। ये उस कंडीशन में जहाँ पे BANGLADESH पहले बॉलिंग कर रही है, उस कंडीशन में आप चाहो तो ये कर सकते हो। अब अब <clears throat> ये रहा, हाँ, captaincy vice captaincy, again India अगर पहले बैटिंग करती है तो नो डाउट यहाँ पे रोहित शर्मा विराट कोहली या विराट कोहली शुभमन गिल, शुभमन गिल रोहित शर्मा, ऐसा करके आप जो है रोटेट कर सकते हो, वो हो सकता है इंडियन टॉप ऑर्डर को कैप्टन करके। एंड अगर इंडिया पहले अगर बॉलिंग कर रही है तो डेफिनेटली जसप्रीत बुमराह, एंड BANGLADESH के किसी प्लेयर को अगर बनाना चाहते हो तो वहाँ पे शकीब अल हसन सिर्फ छः परसेंट कैप्टन से सिलेक्शन है, जो कि ऐसा भी हो सकता है शकीब अल हसन सबसे ज़्यादा पॉइंट दे और उनकी टीम हार जाए, ठीक है, ऐसा भी बहुत बार फैंटेसी में होता है। तो उस कंडीशन में शकीब अल हसन को कैप्टन ट्राई कर सकते हो, सिर्फ छः परसेंट कैप्टन से सिलेक्शन है, तो वो एक आप लोग कर सकते हो। लिटन दास को चाहो तो रोटेट कर सकते हो। देन अब जाके कुछ और डिस्कशन जो है वो कर लेना चाहिए। अगर आपको लगता है कि BANGLADESH जीतेगी, जो कि चांसेस है या नहीं, बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आपका आपको लग रहा है कि मतलब आ, हो सकता है, क्योंकि लास्ट कुछ दिनों से जैसा हो रहा है आ, कि ऑस्ट्रेलिया को अफगानिस्तान हरा रही है, ऐसा ही कुछ हो रहा है, साउथ अफ्रीका को नीदरलैंड हरा रही है, वैसा अगर आपको लग रहा है कि BANGLADESH इंडिया को हरा देगी, जो कि चांसेस 0.001% है, ज़ीरो परसेंट ही है, तो वहाँ पे आप क्या कर सकते हो, जो कि BANGLADESH को उसके लिए पहले बॉलिंग करना पड़ेगा, क्योंकि BANGLADESH में 2007 में जो इंडिया को हराया था उसमें भी BANGLADESH पहले बॉलिंग किया था, BANGLADESH चेज करके जीतना थोड़ा सा टफ है। तो उस कंडीशन में आप ऐसा कुछ कर सकते हो जहाँ पे आप BANGLADESH के तीनों बॉलर ले सकते हो। यहाँ पे BANGLADESH का एक टॉप ऑर्डर बैट्समैन लाइक आप चाहो तो लिटन दास या मेहदी हसन मिराज उनको ले सकते हो, क्योंकि मेहदी हसन सेकंड डाउन या फर्स्ट डाउन पे आ जाएंगे बैटिंग करने के लिए, वो कर सकते हो। एंड uh, उसके साथ शांतो को ट्राई कर सकते हो, वो हो सकता है, बट कॉम्बिनेशन कुछ इस टाइप का होगा। वहाँ पे भी यही के एल राहुल, अय्यर, पांड्या होगा। अगर आपको लग रहा है कि Virat left arm fast bowler के अगेंस्ट जा सकते हैं, जो कि जाने के चांसेस थोड़ा सा कम है, तो विराट को उस कंडीशन में ड्रॉप करके किसी को बांग्लादेशी प्लेयर को ले सकते हो। वहाँ पे बांग्लादेशी किसी फास्ट बॉलर को जो है आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। लेफ्ट आर्म फास्ट के अगेंस्ट इंडिया स्ट्रगल करती है, नहीं तो ऑर्थोडॉक्स के अगेंस्ट भी थोड़ा बहुत है या लेग स्पिन के अगेंस्ट थोड़ा बहुत है, तो वो एक सीन हो सकता है, बट उसके चांसेस कम है। ज़्यादातर यही तीन कॉम्बिनेशन है। ये वाला जब BANGLADESH पहले बैटिंग कर रही है और यहाँ पे जो है लिटन दास को जो है हटा के आप रहीम को ले सकते हो, या तो, और ये वाला यहाँ पे जो है महमूदुल्लाह को हटा के आप सकीब को ले सकते हो और लिटन को हटा के आप, आप जो है रहीम को ले सकते हो। और BANGLADESH अगर पहले बॉलिंग कर रही है और इंडिया का अगर विकेट जा रहा है इस कंडीशन में आप एक और काम कर सकते हो यहाँ पे, जो कि अय्यर की जगह पे आप रोहित को ट्राई करो एंड गिल को ट्राई करो एज अ कैप्टन या वाइस कैप्टन, एंड विराट उसके साथ है, वो वाला कॉम्बिनेशन ट्राई करो कि जो भी दो प्लेयर आएंगे वो सेंचुरी मार के जाएंगे, ये सोच के उनको कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। ये एक हो सकता है जहाँ पे इंडिया जीत रही है। और चौथा जो है, अगर आपको लग रहा है कि इंडिया हारेगी उस कंडीशन में आप क्या कर सकते हो, वही BANGLADESH का कुछ प्लेयर्स बैटर्स आप चाहो तो ले सकते हो, जो भी आपको पसंद है, लाइक लिटन दास को ट्राई कर सकते हो या आप चाहो तो शांतो को ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो ये रहा आज का जो है रिव्यू। आई गेस कि आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दो, कमेंट कर दो, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो। Telegram चैनल का लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन या तो कमेंट सेक्शन पे मिल जाएगा, वहाँ से आ जाओ। और मैं कोई भी पेड या प्राइम टीम नहीं देता और मैं बहुत ही ज़्यादा मतलब इरेगुलर हूँ, बट रेगुलरिटी लाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो thank you guys, keep supporting, keep suggesting. मैं कोई भी पेड एंड प्राइम नहीं बेचता, ये मैं बता दूँ, मैं बहुत ही ज़्यादा इरेगुलर हूँ। तो thank you guys, keep supporting, keep suggesting, love you all.